Good morning dear students. We are going to start a new topic, heating effect of electric current. प्यारे बच्चों, हम लोग इस टॉपिक से ही कुछ समझ रहे होंगे कि इलेक्ट्रिक करंट का हीटिंग इफेक्ट, मतलब अगर करंट फ्लो करता है उसके कारण जो हीट प्रोड्यूस होता है वो कैसे प्रोड्यूस होता है, कितना हीट प्रोड्यूस होगा, कितना करंट देंगे तो कितना ज़्यादा हीट प्रोड्यूस होगा, कितना ज़्यादा क्रॉस सेक्शनल एरिया होगा तो कितना हीट प्रोड्यूस होगा, बहुत सारे चीज़ के बारे में हम लोग इसमें जानेंगे। तो पढ़े हैं, है ना, उसमें पढ़े हैं कि अगर कोई भी बॉडी मूव करता है, कोई भी बॉडी मूव करता है तो उसमें क्या होता है, फ्रिक्शनल फोर्स लगता है। कोई भी बॉडी मूव करता है, अगर बॉडी कांटेक्ट में है किसी दूसरे बॉडी के तो उसमें फ्रिक्शनल फोर्स लगता है, और इस फ्रिक्शनल फोर्स के वजह से उस पर क्या होता है, हीट प्रोड्यूस होता है। ठीक उसी तरह से हम इसमें भी देखेंगे कि वो हीट प्रोड्यूस, जैसे कि अगर कोई वायर है, सपोज करिए ये कोई वायर है और इसमें जब करंट फ्लो करेगा, जब इलेक्ट्रॉन फ्लो करेगा तो इलेक्ट्रॉन फ्लो करता है ना, तो आगे की तरफ अगर मूव करेगा तो आपस में कोलाइड भी करता है, टकराता भी है, जिसके कारण रेसिस्टेंस, हम रेसिस्टेंस पढ़े हैं, मतलब ज़्यादा कोलाइड करेगा तो ज़्यादा रेसिस्टेंस होगा, कम कोलाइड करेगा, कम टकराएगा तो कम रेसिस्टेंस होगा, लेंथ के भी डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होता है। ये सारे चीज़ को हम लोग पढ़े थे। तो इसका ना पॉजिटिव वे में लिया गया। साइंटिस्ट लोग सोचे कि क्यों ना इलेक्ट्रिसिटी को ही, इलेक्ट्रिकल एनर्जी को हीट एनर्जी में कन्वर्ट करके कुछ डिवाइस तैयार किया जाए, जिससे हम लोगों को मतलब, अ, कोई काम करने में बहुत सुविधा हो। जैसे कि अगर हीटर है, आयरन है, पहले का आयरन होता था कोयला वाला, अब उसको अब धोबी के पास लेके जाइए, फिर दो दिन छोड़ दीजिए उसके यहाँ, फिर यहाँ लेके आइए, बहुत सारा समस्या था, है ना। वैसे अभी भी उसका यूज है, लेकिन अब जो इलेक्ट्रिक हीटर आ गया, इलेक्ट्रिक केटल आ गया, है ना, वो बहुत सारा कुछ जो कि बॉयल करने के लिए जो भी चीज़ हम लोग यूज करते हैं, जैसे यहाँ पर देख सकते हैं आप, ये सब नया नया डिवाइस सब, नया नया इलेक्ट्रिक अप्लायंसेस निकला है ना। आयरन का देख लीजिए, चाहे हीटर का देखिए, या फिर ये बॉयलर है, या फिर ये चाय बनाने का है, या फिर ये आपका सोल्डिंग करने का कोई भी सामान है, चाहे गीजर हो, कुछ भी है, है ना। ये सारे के सारे, ये सारे के सारे heating effect of electric current. किसी भी मटेरियल का काम हीटिंग इफेक्ट पे कराना होगा तो उसके में जो वायर लगाएंगे ना, वो हाई रेसिस्टेंस वायर लगाएंगे, हाई रेसिस्टेंस वायर लगाएंगे। अगर कोई वायर लगाते हैं तो हाई रेसिस्टेंस वायर, क्यों? क्योंकि जब इसमें करंट जाएगा ना तो आपस में पार्टिकल्स का वाइब्रेशन ज़्यादा हो, जिसके कारण हीट प्रोड्यूस हो। कि हम हीटिंग पर्पज से ही आयरन का यूज कर रहे हैं, चाहे हीटर का यूज कर रहे हैं, चाहे कोई भी इस अप्लायंसेस का यूज कर रहे हैं, ठीक है। तो हम लोग हाई रेसिस्टेंस वायर का यूज करते हैं। हाई रेसिस्टेंस वायर कहने का मतलब कि अगर वैसा वायर जिसमें क्या हो, अगर करंट सप्लाई करेंगे, करंट देंगे, तो वो ना आगे फ्लो करने के बजाय आपस में ज़्यादा वाइब्रेट करे, जिससे हीट ज़्यादा प्रोड्यूस हो। तो इसके लिए हम लोग जो इस ये जो चूल्हा देख रहे हैं आप, ये जो चूल्हा देख रहे हैं, इसमें हम लोग यूज करते हैं निक्रोम वायर, है ना, निक्रोम, निक्रोम वायर यूज करते हैं। निक्रोम वायर एल वाई का बना होता है, निकेल, क्रोमियम, मैग्नीज और आयरन का बना होता है, ठीक है। तो ये कैसे हीट करता है, इस सारे चीज़ को देखने के लिए हम एक एक्टिविटी करेंगे। उस एक्टिविटी में हम लेंगे एक एल्युमिनियम वायर लेंगे और एक लेंगे निक्रोम वायर लेंगे, ठीक है। चलिए देखिए, एल्युमिनियम वायर है और क्या है, निक्रोम वायर है। तो एल्युमिनियम वायर और निक्रोम वायर लेकर के एक हम ले लेते हैं बैटरी सिक्स वोल्ट का, और इसमें क्या करेंगे, जब करंट सप्लाई कराएँगे तो आप देखिएगा कि एल्युमिनियम में करंट जो है, एल्युमिनियम में, अ, करंट तेजी से फ्लो करेगा, लेकिन इसमें जब करंट फ्लो करेगा ना, इसमें वाइब्रेशन बहुत ज़्यादा करेगा, है ना। ये आगे फ्लो करने के बजाय ये उसको ऊपर नीचे इसमें ज़्यादा वाइब्रेट होता है, क्या कि मटेरियल पर डिपेंड करता है, जंप करेगा, इसमें का जो पार्टिकल्स है वो जंप करेगा, जिसकी वजह से वो हीट हो जाएगा, ठीक है। तो शायद आप यहाँ पे इसको देख रहे होंगे। तो यहाँ पे ना, यहाँ पे ना हम लोग देखें कि हीटिंग पर्पस से ये काम में आता है, हीटिंग इफेक्ट के काम में। अब कोई कौन कौन सा फैक्टर जो कि हीट करता है, तो वो फैक्टर है आपका रेसिस्टेंस है, करंट है, टाइम है, पोटेंशियल डिफरेंस भी। मतलब करंट अगर बढ़ाइएगा तो भी रेसिस्टेंस बढ़ेगा, सॉरी हीट प्रोड्यूस होगा ज़्यादा, रेसिस्टेंस बढ़ाइएगा तो भी, अ, करंट हीट ज़्यादा प्रोड्यूस होगा, ज़्यादा समय के लिए बढ़ाइएगा तो भी ज़्यादा प्रोड्यूस होगा, ठीक है। तो चलिए अब हम लोग देखते हैं कि अगर कोई पूछेगा कि what is heating effect of electric current, तो बोलेंगे when an, when an electric current pass through a conductor, the conductor become hot after some time and produce heat. This is called heating effect of electric current. जैसे इसमें इस हीटर को देखिए जरा, इस हीटर को देखिए, और इस हीटर में क्या है ना कि करंट जब जा रहा होगा, जैसे पिछले फोटो में हम लोग देखें, इस हीटर में जब करंट जा रहा होगा तो तो इसको क्या कर रहा होगा, इसके पार्टिकल्स में वाइब्रेशन ला रहा होगा, जिसके कारण इसमें रेसिस्टेंस हाई हो जाता है। और हाई रेसिस्टेंस के वजह से आ, ये कोई भी अप्लायंस हीट ज़्यादा हो जाता है। जैसे आप फिलामेंट बल्ब भी देखे होंगे, फिलामेंट बल्ब में भी आप पढ़े होंगे कि ये जो फिलामेंट बल्ब है तो इसमें जब करंट जाता है तो ये टंगस्टन का बना होता है, टंगस्टन का। तो बोलिएगा सर टंगस्टन एलॉय है क्या? तो नहीं, टंगस्टन एलॉय नहीं है, टंगस्टन एलिमेंट है। और ये थीन होता है और इसका मेल्टिंग पॉइंट बहुत ज़्यादा है, है ना। टंगस्टन का मेल्टिंग पॉइंट बहुत हाई होता है, जिसके वजह से हम लोग इसका यूज इसमें करते हैं। बात समझ में आ रही है? टंगस्टन का मेल्टिंग पॉइंट लगभग होता है तो आपको बता दें three thousand three hundred eighty degree Celsius लगभग होता है। सोच लीजिए कितना पे मेल्ट करता है, जो कि आप पढ़े हैं कि आयरन का मेल्टिंग पॉइंट कितना one thousand five hundred thirty five degree Celsius पे वो मेल्ट करना चालू कर देता है। और इसका देखिए कितना ज़्यादा है, इससे दुगुना आयरन से लगभग दुगुना है मेल्टिंग पॉइंट इसका। तो इसी वजह से टंगस्टन का लिया जाता है वायर, और उसमें क्या होता है रेसिस्टेंस हाई होता है, और उसको ना वायर को जो ये टंगस्टन है ना वो रेड हॉट हो गया, और रेड हॉट हो जाएगा तो इसमें इनर्ट गैस डाला गया और यहाँ पे लाइट प्रोड्यूस करेगा। शायद ये समझ में आ रहा होगा। आज हम कुछ साउंड में प्रॉब्लम आ गया, अब पता नहीं कैसे, लेकिन अगले क्लास से कोशिश करेंगे कि ऐसा कोई प्रॉब्लम ना आए, हम लोग यूट्यूब पे ही लाइव होंगे। अब देखिए यहाँ पे एक फ्यूज है, ये फ्यूज भी heating purpose, heating effect of electric current पे ही काम करता है। जैसे, जैसे अगर आप फ्यूज की बात करें तो ये टीन प्लेटेड कॉपर वायर रहता है, टीन, तीन प्लेट नहीं, टीन प्लेटेड कॉपर वायर, मतलब टीन का मेल्टिंग पॉइंट लो होता है और उसमें थीन कॉपर रहता है, जिससे क्या करता है हमारे सर्किट को ये प्रोटेक्ट करता है। जैसे अगर इधर मान लीजिए कि ये वायर है, इसमें आ रहा है 15 एम्पियर का करंट, और कोई यहाँ पे एक इलेक्ट्रिक डिवाइस है जिसमें हमको चाहिए, जिसमें हमको चाहिए फाइव एम्पियर का करंट ले रहे हैं, ठीक है, और यहाँ पे फ्यूज लगाए हुए हैं, और यहाँ पे यूज के हिसाब से हम लोग फ्यूज लगाते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे क्या होगा ना कि उतना ही जाएगा, और जब एक्सेस करंट जाने लगे, मतलब, मतलब मान लीजिए कि अगर शॉर्ट लग गया किसी को, है ना, किसी को अर्थ में, वो अर्थ में कनेक्टेड था और गलती से पकड़ लिया लाइव वायर, तो बहुत तेज़ी से करंट फ्लो करने लगेगा। तो जब तेज़ी से करंट फ्लो होने लगेगा तो क्या होगा, वो यहाँ पे एक प्रोटेक्टिव कोई डिवाइस लगाएंगे ना, जिसको हम लोग बोलते हैं फ्यूज, फ्यूज लगा के रखते हैं कि फ्यूज ये तुरंत मेल्ट कर जाएगा, जिससे कि आदमी बच सकता है, जैसा कि कल भी हम शायद बताए थे। अब हम लोग जानेंगे कि ये जो है कैसे कैसे काम करता है हीटिंग। तो हम लोग अगर बात करें वर्क डन बराबर हम लोग पढ़े हैं Q into we, पढ़े हैं। अगर मान लीजिए V volt है, अगर पोटेंशियल डिफरेंस V है और क्वांटिटी ऑफ चार्ज Q है, तो उसमें वर्क डन कितना होता है, Q into V। अच्छा, एक चीज और हम लोग नाइन्थ क्लास में पढ़े थे, वर्क डन बराबर एनर्जी होता है, मतलब जितना हम लोग के में एनर्जी होगा उतना ज़्यादा वर्क डन होगा, ये भी हम लोग पढ़े थे। तो यहाँ पे आ, उसको तो खैर बाद में चर्चा करते, पहले यहाँ पर देखिए V equals to हम लोग I equals to क्या पढ़े बाबू, Q upon T, ऐसा कुछ पढ़े हैं क्या, पढ़े हैं। इस इक्वेशन को अगर हम वन मान ले और इस इक्वेशन को अगर हम टू मान ले, ठीक है, और तीसरा ओम्स लॉ के अकॉर्डिंग हम लोग ओम्स लॉ के आधार पर, जैसे अब मान लीजिए कि यहाँ पे क्या हो जाएगा, ओम्स लॉ हम लोग पढ़े हैं, ओम्स लॉ में क्या पढ़े हैं कि V by I equals to R, मतलब V equals to I R तो पढ़े हैं, है ना। इसको अगर हम थर्ड मान लेते हैं, थर्ड मान लेते हैं, तो V के जगह पे, V के जगह पे I R डाल दे, V के जगह पे I R डाल दे, तो W बराबर क्या हो जाएगा, W का तो हम लोग पढ़े हैं, वर्क डन बराबर क्या पढ़े हैं, Q into V, तो यहाँ से Q equals to क्या हो जाएगा, I into T। तो Q के जगह पे हम I into T डाल देंगे और V के जगह पे I into R put कर लेंगे, ठीक है। वो लिख लीजिएगा, हम आपको बस समझा रहे हैं, नोट्स वगैरह हम दे चुके हैं, इसलिए हम इसमें कोशिश करें कि आपको अच्छे से समझा दें एक छोटा सा वीडियो के जरिए। तो यहाँ पर देखिए, पहले सबसे पहले तो हम क्या किए, वर्क डन बराबर Q into we जानते हैं, I equals to Q by T, तो Q equals to I into T, आप इसी को वन मान लीजिए। अच्छा, अब V equals to हम लोग जानते हैं, V equals to जानते हैं I R जानते हैं, तो इसको मान लीजिए थर्ड, है ना। अब सेकेंड और थर्ड को फर्स्ट में पुट करना है, तो Q के बदले हम I into T यहाँ पर लिख दिए और V के बदले हम क्या लिख दिए, I into are लिख दिए। तो यहाँ पे हो जाएगा W बराबर, W बराबर क्या हो जाएगा बाबू, वर्क डन बराबर हो जाएगा I square R T, work done बराबर आई स्क्वायर आर टी। तो ये वर्क डन की जो बात कर रहे हैं, तो ये टोटल वर्क डन अगर टोटल हीट में कन्वर्ट हो जाए, तो यहाँ पे हीट एनर्जी, वर्क डन बराबर हम लोग पढ़े एनर्जी, है ना, जितना एनर्जी होगा उतना वर्क डन होगा, है ना, जितना वर्क डन होगा उतना हीट एनर्जी में कन्वर्ट हो रहा है यहाँ पे। तो H equals to क्या हो जाएगा, I square R T, H equals to हो जाएगा आई स्क्वायर आर टी। तो यहाँ से आप ये समझे, यहाँ से आप ये समझे कि H जो है, H जो है वो डायरेक्टली प्रोपोर्शनल किसका होगा, आई स्क्वायर के।
और H is directly proportional to R and H is also directly proportional to T. इसमें कोई दिक्कत नहीं होना चाहिए, यहाँ तक अच्छे से समझ में आ रहा होगा। अब बच्चों बात है कि कोई कल वाले वीडियो में शायद बताए थे कि अगर आपसे कोई पूछे, अगर आपसे कोई पूछता है कि अगर मान लीजिए कि W अगर वर्क डन यहाँ पे अगर करंट नहीं दे रखा है, हम लोग तो ये तो फार्मूला पढ़ लिए कि W equals to I square R T पढ़ लिए। अगर मान लीजिए कि V दे रखा है और I नहीं दे रखा है, V दे रखा है और I नहीं दे रखा है, तो V equals to क्या पढ़े हैं, I R पढ़े हैं, ठीक है। तो I बराबर क्या हो जाएगा, V by R हो जाएगा। I बराबर क्या हो जाएगा, I, I बराबर हो जाएगा V upon R, V upon R। तो अब यहाँ पर देखिए, तो अब यहाँ पे I के जगह पे हम यहाँ पे पुट क्या कर सकते हैं, W बराबर V square by R square into R और इंटू टी। अब देखिए एक आर से एक आर को कैंसिल कर देंगे, यहाँ पे हीट लिख सकते हैं, W लिखिए चाहे एच लिखिए, बात बराबर है। तो एच बराबर यहाँ पे हो जाएगा V by R into T. ये हो सकता है क्या, ये हो सकता है क्या, H equals to I square R T, फिर देखिए H equals to V square by R into T. फिर अब नेक्स्ट केस में देखिए, जैसे यहाँ पे जो करंट का चर्चा नहीं होगा तो इस फार्मूला का यूज करेंगे, और जहाँ पे पोटेंशियल डिफरेंस का चर्चा नहीं होगा वहाँ पे इस फार्मूला का यूज करेंगे, और जहाँ पे रेसिस्टेंस नहीं दिया रहेगा तो वहाँ पे रेसिस्टेंस के बदले कोई दूसरा फार्मूला पुट करेंगे। V equals to I R पढ़े हैं तो आर इक्वल्स टू क्या हो जाएगा, आर इक्वल्स टू हो जाएगा V upon I। तो आर नहीं लिख करके पहला फार्मूला में हम पुट क्या कर देंगे, H equals to I square into R के जगह पे हम लिख सकते हैं V by I into क्या हो जाएगा टी। तो एक आई से एक आई कैंसिल हो जाएगा, तो H equals to V into I into T, ये लिख सकते हैं। तो आपके पास ये तीन फार्मूला हो गया, ठीक है, H equals to I square R T, H equals to V square by R into T और H equals to V into I into T. तो यहाँ तक तो समझ गए, लेकिन अब बात है कि क्वेश्चन कैसे बनाएंगे। ये heating effect of electric current है, रेजिस्टेंस ज़्यादा होगा तो हीट ज़्यादा होगा, करंट ज़्यादा होगा तो हीट ज़्यादा होगा, टाइम ज़्यादा लगेगा तो भी हीट ज़्यादा होगा, है ना, ये भी पढ़ें, उस सबके डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है हीट। तो अब हम बात करते हैं, एक क्वेश्चन लेते हैं कोई एनसीईआरटी का। जैसे एक क्वेश्चन दे रखा है, इसको हम मिटा रहे हैं।
the calculate the heat produced when when potential difference of 50 volt. देखिए ये क्वेश्चन बहुत आसान है और कहीं कहीं किसी किसी बुक में आपको कहीं एग्जाम्पल में भी दे दिया होगा या फिर किसी, अ, एक्सरसाइज वाले में तो दिया ही होगा, है ना। तो अब यहाँ पर देखिए बोल रहा है कि इतना कूलम चार्ज है। अब बोलिएगा सर आप हीट का तो तीन गो फार्मूला लिखाए हैं, तीनों फार्मूला क्या क्या है, तो H equals to, H equals to V into I into T भी लिखाए हैं, नहीं H equals to V into I into T भी लिखवाए हैं। अब इसमें कहाँ पे सी का चर्चा है, कहीं नहीं है, कहीं नहीं है। तो अच्छा एक बात बताइए, I equals to Q upon T पढ़े हैं ना, तो Q कितना है 96,000 और T कितना है 1 आवर। बउआ 1 आवर है, 1 आवर को हम क्या करेंगे 60 इंटू सिक्सटी से मल्टीप्लाई कर देंगे तो सेकेंड में आ जाएगा। तो ये आपका करेंट पता चल गया। आपको भी दे रखा है कितना 50, भी दे रखा है 50, तो आई और V दे दिया। तो यहाँ से अब हम लोगों को क्या चाहिए, आई भी और आर चाहिए, नहीं आई we are, are नहीं पता तो हम स्लो से निकाल लेंगे। आर इक्वल्स टू हम लोग पढ़े हैं V upon I, R equals to V upon I. तो यहाँ से कैलकुलेट करिएगा तो V हो जाए कितना 50 और divided by, divided by ninety six, nine thou-, ninety six thousand coulomb अब बाई सिक्सटी इंटू सिक्सटी किए हैं। अब यहाँ देखिए ना 50 इंटू ऊपर में 60 into sixty divided by ninety six thousand लिख सकते हैं ना। अब देखिए तीन जीरो नीचे और एक दो तीन, तीन जीरो ऊपर है, इसको कैंसिल आउट कर दिए। अब जब आप इसको पूरा कैलकुलेट करिएगा, पूरा कैलकुलेट करिएगा तो ये आ जाएगा आपका कितना, आर इक्वल्स टू आ जाएगा one point eight seven ohm, one point eight seven ohm. अब देख बाबू आई भी और आर पता चला, पता चल गया तो हम यहाँ से निकाल नहीं सकते, फर्स्ट वाले से नहीं कर सकते हैं हम लोग, फर्स्ट वाले से आसानी से निकाल सकते हैं, है ना। तो यहाँ पे कैसे करेंगे, तो H equals to, H equals to I square R T, H equals to I square R T, तो एच के जगह एच, एच रख दिए और I square R into T कर लेंगे। तो आप इसको कर लीजिए, आई आपको कैलकुलेट करिएगा तो आएगा आपका 26.67 आई आएगा। तो इसका स्क्वायर कितना हो जाएगा, इसका स्क्वायर कर लेंगे, इंटू क्या कर लेंगे, आर, आर कितना है 1.87 और इंटू टाइम कितना है बाबू, 60 इंटू सिक्सटी, 60 इंटू 60। चलिए यहाँ तक शायद समझ में आ गया, इसमें कोई दिक्कत नहीं है। अब इसको आप कैलकुलेशन करिएगा, उसके बाद में आ जाएगा आपका कितना, एच इक्वल्स टू आ जाएगा, एच इक्वल्स टू आ जाएगा four seven eight eight four double zero joule. बाबू ये आप लोग इसको कैलकुलेट कर लीजिएगा, हम सिर्फ आंसर बता दिए, आप समझिए क्वेश्चन को अच्छे से कि अगर इतना कूलम चार्ज एक घंटा के लिए ट्रांसफर हो रहा है, एक घंटा तक फ्लो करेगा, पोटेंशियल डिफरेंस 50 है, 50 है, तो बताइए क्या होगा। तो आप इसको कर लेंगे, ठीक है। तो इसी तरह से और भी बहुत सारा क्वेश्चन है, तो हम लोग नेक्स्ट क्लास में देखेंगे, नेक्स्ट वीडियो में देखेंगे। आज भर के लिए इतना ही रखते हैं।